हेलो बच्चों, मैं राकेश आपके लिए लेके आया हूँ chemistry from six to twelfth. आज हम कर रहे हैं सेवन्थ क्लास का सिक्स चैप्टर Physical और Chemical Changes. इसमें आज हम पढ़ेंगे NCERT बुक की एक्टिविटी या टॉपिक 6.2 जिसका नाम है केमिकल, Chemical Changes. तो इस Chemical Changes में कुछ एक्टिविटीज़ दी गई हैं तीन चार, जैसे कि पहली एक्टिविटी दी गई है कि magnesium ribbon को जलाना है, magnesium ऑक्साइड बनता है। दूसरा, copper sulphate में आपने एक iron का नेल डालना है और उसका कलर ब्लू कलर से ग्रीन कलर बन जाता है, और उसके आगे vinager लेके उसमें आपने baking soda डालना है, उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड इवाल्व होती है। ये सारी Chemical Change हम इस टॉपिक में स्टडी करेंगे और इसके रिलेटेड जो बाकी वीडियो हैं इस चैप्टर पे, उनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप बाकी वीडियो भी देख सकते हैं। Chemical Changes में पहली एक्टिविटी है 6.6, the burning of magnesium into magnesium oxide. Magnesium आपको पता है, magnesium का फार्मूला होता है Mg, Mg इसको लिखते हैं S, S मीन सॉलिड। बड़ी सारी कुछ छोटी-छोटी बातें होती हैं chemistry में, वो आपको थोड़ी-थोड़ी मैं सिखाता जाऊंगा। जैसे आप बड़े बार देखेंगे रिएक्शन में S लिखा होगा या L लिखा होगा या G लिखा होगा। तो S mean, S mean solid, L mean liquid और G mean gas, mean three state of matter. ये जिसकी रिएक्शन बता रहा है, जिस एलिमेंट की या जिस सब्सटेंस की, वो किस फॉर्म में है। इट मीन magnesium किस फॉर्म में है, सॉलिड फॉर्म में। Magnesium क्या होता है, magnesium एक मेटल है। कि magnesium मेटल को लेने से पहले आपने सैंड पेपर से उसको साफ करना है। सैंड पेपर से साफ क्यों करना है, क्योंकि मेटल को बड़ी आसानी से जंग लग जाता है। ये बड़ी रिएक्टिव मेटल है, इसके ऊपर ऑक्सीजन की लेयर बन गई होगी, ऑक्साइड बन गया होगा, ये आसानी से जलेगी नहीं। इस कारण इसको जलाने से पहले सैंड पेपर से पहले इसको साफ कर लेना है। साफ करने के बाद आपने इसको बर्न करना है, बर्न करना है। और आपको पता है जब भी किसी चीज को बर्न करते हैं, जलाते हैं, तो वो किससे रिएक्ट होती है, ऑक्सीजन से। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के नीचे क्या लिखा होगा, जी। अगर आप ना भी लिखें तब भी चलेगा, लेकिन G for gas, oxygen gas form में होती है। तो magnesium ऑक्सीजन से रिएक्ट होगा, क्या बनेगा, जल जाएगा, आग लग जाएगी। मीन ये कहता है डेजिंग लाइट, बड़ी ज़्यादा लाइट ये छोड़ता है, इसको कंटिन्यू हमने देखना नहीं होता, आंखें खराब हो सकती हैं। तो ये चेंज हो जाता है किसमें, magnesium ऑक्साइड, सॉलिड फॉर्म में, रॉक की फॉर्म में ये बन जाता है magnesium ऑक्साइड। अब magnesium ऑक्साइड जो है ये एक ऐसा कंपाउंड है जिसकी प्रॉपर्टीज ना magnesium से मिलती है ना ऑक्सीजन से मिलती है। मीन ये मेटल थी, ये मेटल थी, ये गैस थी, अब ये, ये ना मेटल रही ना गैस रही, ये रॉक बन गई है और इसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग हो गई है। The property of product formed are completely different from its constituents. Mean जिनसे जब बना हुआ है प्रोडक्ट उस पर इसकी बिल्कुल प्रॉपर्टी डिपेंड ना करें तो उस चेंज को हम क्या बोलते हैं, Chemical Change बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि बर्निंग ऑफ magnesium ribbon या magnesium metal in presence of oxygen is a chemical change, it form magnesium oxide. एक और इसमें उसने बताई है Chemical Change, कहता है इस magnesium ऑक्साइड को लेके, इस magnesium ऑक्साइड को लेके ये जो राख बनी है इसको लेके आपने क्या करना है, आपने सिंपल वाटर में डाल देना है। लिक्विड वाटर लेना है, अल्फा लिक्विड, ठीक है, वाटर लेके एक बीकर में, कंटेनर में, गिलास में, उसमें जो राख, राख जो बनी है उसको आपने मिला देना है, मिक्स कर देना है। तो आप देखेंगे उसमें एक अलग ही कलर का, मीन कलरलेस या वाइट कलर का सब्सटेंस बन गया है, magnesium हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड। और ये क्या था, magnesium ऑक्साइड, ऑक्साइड। ये जो magnesium ऑक्साइड हाइड्रोक्साइड बना, इसकी प्रॉपर्टी भी ना magnesium ऑक्साइड से मिलती थी ना वाटर से मिलती थी, ये बिल्कुल अलग चीज बन गई थी। तो this is a another chemical change. अब वो उसको चेक भी करता है कि ये magnesium हाइड्रोक्साइड, अगर आपने चेक करना है कि एसिड है या बेस है, ये पिछले चैप्टर में जैसे हमने पढ़ा एसिड बेस, तो एसिड और बेस को चेक करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, लिटमस का यूज करते हैं। लिटमस, लिटमस एक इंडिकेटर है, दो तरह का होता है, रेड लिटमस, ब्लू लिटमस। तो हमें पता है रेड लिटमस जो है वो बेस को चेक करने के लिए और ब्लू लिटमस एसिड को चेक करने के लिए। तो हमने जैसे ही इसमें रेड लिटमस डाला, क्या डाला, रेड लिटमस, तो ये क्या हो जाएगा, रेड लिटमस जो है लिटमस ब्लू हो जाएगा, बी एल जो ब्लू हो जाएगा। तो रेड लिटमस ब्लू में हो जाना मीन जैसे ही हमने magnesium हाइड्रोक्साइड में रेड लिटमस डाला उसका कलर क्या हो गया, चेंज हो गया blue. It mean magnesium hydroxide जो है वो क्या है, बेस है, बेस। हमने पढ़ा है acid turn blue litmus red और base turn red litmus blue. It mean ये magnesium हाइड्रोक्साइड जहां से क्या हो गया, क्लियर हो गया। चेंज की सेकंड एक्टिविटी, एक्टिविटी 6.7, जिसमें हम देखेंगे कि copper sulphate के सॉल्यूशन में जब हम iron का पीस डालते हैं, लोहे का पीस डालते हैं, तो वो copper sulphate जो है वो चेंज हो जाता है किसमें, iron sulphate में, और कॉपर उसमें से अलग हो जाता है। तो हमने बताना है कि ये Chemical Change है या नहीं है, है तो कैसे है। तो इसको एक्टिविटी बेस पे करेंगे बच्चे। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक कंटेनर लेंगे, एक बीकर लेंगे, जहां अगर आपके पास बीकर नहीं है तो आप शीशे का गिलास भी ले सकते हैं।
उसमें आप डालेंगे copper sulphate. Copper sulphate क्या है बच्चे? Copper sulphate, copper sulphate हमारा सॉल्ट है। पहले आपको सॉल्ट का पता होना चाहिए, है ना। सॉल्ट कैसे बनते हैं? सॉल्ट अमूमन बच्चे सोचते हैं कि नमक की बात करते हैं, नमक भी एक सॉल्ट है। सॉल्ट में क्या होता है, जैसे नमक का फार्मूला है एन ए सी एल। आपने याद रखना है सॉल्ट में दो चीज़ें होती हैं, मेटल और नॉन मेटल। मेटल और नॉन मेटल को मिला के बनता है सॉल्ट, जैसे सोडियम क्लोराइड, जैसे पोटेशियम क्लोराइड, जैसे copper sulphate, ये C U S O four. Copper इसमें क्या है? मेटल, और एस ओ फोर क्या है? Group of non metals. तो ये copper sulphate जो है इसको आपने लेना है, बाजार से मिल जाएगा, ये ब्लू कलर का होता है, इसको नीला थोथा भी बोलते हैं। तो इस copper sulphate को आपने पानी में डाल देना है। ये देखिए एक्योस, ए क्यों लिखा हुआ है, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में बताया था आपको कि सॉलिड के लिए एस, लिक्विड के लिए एल, गैस के लिए जी लिखते हैं। ऐसे ही अगर कोई सॉल्यूशन पानी में बनाया गया हो तो उसके लिए हम ए क्यू यूज करते हैं। ए क्यू मीन एक्यो, एक्यो गार्ड आपने सुना हुआ है, एक्यो गार्ड जिसमें वाटर साफ होता है। तो aqueous solution mean copper sulphate को हमने किस में डाल दिया? वाटर में डाल दिया, पानी में डाल दिया इस बीकर में, और थोड़ा सा डाल दिया इसमें सल्फ्यूरिक एसिड। क्यों डाला सल्फ्यूरिक एसिड? क्योंकि copper sulphate जो है वो इसमें आसानी से डिसॉल्व हो जाएगा, डिसोल्यूशन प्रोसेस जो है थोड़ी फास्ट हो जाएगी। और copper sulphate का ब्लू कलर होता है, इस मीन इस सोल्यूशन का कलर कौन सा हो गया? ब्लू, ब्लू कलर हो गया। इस ब्लू कलर सोल्यूशन में आपने क्या करना है बच्चे, जब इसका एक पार्ट सोल्यूशन का निकाल के आपने इधर रख लेना है दूसरी बीकर में, आधा इसमें सोल्यूशन इसमें से आधा निकाल के आपने इधर डाल लेना है दूसरे कंटेनर में। अब इस कंटेनर में, इस copper sulphate solution में आपने डालना है iron का पीस, iron का पीस। iron का फॉर्मूला क्या होता है? एफ ई। iron का पीस कहाँ से लेना है? आप एक ब्लेड ले सकते हैं, शेविंग ब्लेड, अगर घर में अगर पापा का पड़ा हुआ है पुराना तो वो आप ले सकते हैं, या दुकान से भी ले सकते हैं। अगर नहीं है तो एक नेल जो है, किल जो है ना लोहे का, वो ले सकते हैं। अब इसको आपने एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए छोड़ देना है, या एक दिन के लिए भी आप इसको छोड़ सकते हैं। आप हैरान हो जाएंगे जब एक दो घंटे के बाद आपने इसको दोबारा देखा तो ये जो इसका ब्लू कलर था इस सोल्यूशन का, या इसका जो ब्लू कलर था वो फेडअप हो गया था, ब्लू कलर रहा ही नहीं था। और वो ब्लू कलर जो था वो किस में चेंज हो गया था? ग्रीन कलर में चेंज हो गया था, ग्रीन कलर में चेंज हो गया था। और जब उस ब्लेड को, जब उस नेल को जब हमने बाहर निकाला तो उस ब्लेड का रंग भी थोड़ा ब्राउन हो गया था, ब्राउन कलर का हो गया था।
तो हम क्या है जी, Chemical Change है जी नहीं? पहले तो ये है कि इसमें चेंज आई है, कलर में चेंज आई है, तो इट मीन केमिकल्स में भी चेंज आई होगी। तो ये Chemical Change है, देखते हैं क्या, क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ। Copper sulphate में जैसे ही हमने iron को डाला, लोहे के पीस को डाला, तो इन दोनों में रिएक्शन हो गई। iron ने Copper sulphate में से कॉपर को अलग कर दिया और खुद iron जो था सल्फेट से रिएक्ट होके इसने क्या बना दिया, iron sulphate. ये देखिए, ये ऐसे, ये, ये आपस में रिएक्ट हो गया और बन गया फेरस सल्फेट, और कॉपर को इसने अलग निकाल दिया। और जो फेरस सल्फेट होता है बच्चों, अब इसमें Copper sulphate नहीं रहा, Copper sulphate किसमें चेंज हो गया, किसमें चेंज हो गया, फेरस सल्फेट में चेंज हो गया। और फेरस सल्फेट सोल्यूशन का जो कलर होता है पानी के अंदर, वो क्या होता है, ग्रीन कलर का होता है। और कॉपर जो ब्लेड था हमारा, उस पर ब्राउन लेयर क्यों आ गई, क्योंकि वो कॉपर जो था, वो जो कॉपर छोड़ा है सोल्यूशन ने, वो उस ब्लेड के ऊपर चिपक गया और उस ब्लेड का कलर क्या हो गया, ब्राउन होना शुरू हो गया। Mean this is a chemical change. Chemical change कैसे है, देखिए Copper sulphate किसमें चेंज हो गया, किसमें चेंज हो गया, कॉपर इसने अलग छोड़ दिया और iron से रिएक्ट होके फेरस सल्फेट में चेंज हो गया। इसका कलर अलग है, इसका कलर अलग है, इसकी प्रॉपर्टीज अलग हैं, इसकी प्रॉपर्टीज अलग हैं। Mean when the two or more substance combine together to form another substance whose properties are completely different from their reactants or constituents, this change is called a chemical change. It mean the formation of ferrous sulfate and copper from copper sulfate and iron is also a chemical, chemical change topic की एक्टिविटी नंबर 6.8 जो कि NCERT बुक से लिया गया है। तो इसमें हम बताएंगे कि vinegar में अगर हम baking soda डालते हैं तो वो एक Chemical Change है या नहीं है, है तो कैसे है, तो इसको हम देखेंगे, एक्टिविटी बेस पे करेंगे। तो बच्चे हम क्या करेंगे, हम लेंगे vinegar। Vinegar आपको पता है, सिरका जिसे हम बोलते हैं, vinegar को लेके इसमें हम डालेंगे baking soda। Baking soda जो कि बेकिंग ब्रेड वगैरह बनाने के लिए काम आता है, बेकिंग पाउडर जिसे हम बोलते हैं, baking soda डालेंगे। तो जब इन दोनों को मिलाते हैं तो जहां से निकलती है carbon dioxide gas, carbon dioxide gas और एक अनदर केमिकल सब्सटेंस भी बनता है। तो vinegar को हम बोलते हैं, इसका केमिकल नेम है एसिटिक एसिड, और बेकिंग सोडे का केमिकल नेम है सोडियम बाइकार्बोनेट, और इन दोनों को मिलाने से बनती है कार्बन डाइऑक्साइड, और जो अनदर सब्सटेंस बनता है उसका नाम है सोडियम एसीटेट। बच्चों ये हो गई हमारी केमिकल रिएक्शन या केमिकल इक्वेशन। इस केमिकल रिएक्शन को हम केमिकल्स की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। अगर आप लिखना चाहें तो आप केमिकल में भी लिख सकते हैं। एसिटिक एसिड का फार्मूला होता है C H three C O O H, और सोडियम बाइकार्बोनेट का होता है N A H C O three. इसको सोडियम बाइकार्बोनेट जहाँ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं। ये लिक्विड फॉर्म में होता है, ये सॉलिड फॉर्म में है, पाउडर फॉर्म में। हम दोनों को मिलाएंगे और निकलेगी क्या? कार्बन डाइऑक्साइड गैस और साथ में सोडियम एसीटेट, अनदर कंपाउंड जो बनेगा। ये जो दो कंपाउंड बने हैं कार्बन डाइऑक्साइड और सोडियम एसीटेट, इनकी प्रॉपर्टी बिल्कुल इन पे डिपेंड नहीं करती, इनकी प्रॉपर्टी इनसे बिल्कुल डिफरेंट हैं। अगर ये डिफरेंट चीज़ बन गई है तो हमने यही पढ़ा है कि when the product formed has property completely different from its constituents then it is a chemical change. इसका मतलब है ये एक chemical change है। अब हम इसको प्रैक्टिकली भी आपको करके दिखाते हैं बच्चे। ये देखिए, ये vinager है, ठीक है, vinager एसिटिक एसिड सिरका जिसे हम बोलते हैं, कॉमनली हम रसोई में भी इसको यूज़ करते हैं अचार वगैरह में डालने के लिए। और इसको हम ये देखिए, ये एक शीशे के गिलास में हम इसको लेते हैं और ये है हमारा baking powder, baking soda जहाँ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब हम क्या करेंगे, इसका एक चम्मच, चम्मच लेके ये देखिए बेकिंग पाउडर का ये इसमें डालेंगे, ठीक है। कहता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व्ड होती है विद हिजिंग साउंड। हिजिंग क्या होता है, जैसे कोई सिसकियां बढ़ता है ना, उस तरीके की आवाज़ आती है। तो ये देखिए, ये देखिए, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस बच्चे, ये बबल जो बन रहे हैं, this is carbon dioxide gas. Same उसी तरीके से जैसे आप इनो लेते हैं ना, इनो magnesium बाइकार्बोनेट होता है, उसमें उसको वाटर में डालते हैं तो उसमें भी से भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व होती है। जहाँ कोल्ड ड्रिंक में, थम्स अप की बोतल में अगर आप नमक डालते हैं तभी आप देखते हैं वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व होती है। ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व हो रही है, ठीक है। इस कार्बन डाइऑक्साइड, अब एक एक्सपेरिमेंट हम और करेंगे बच्चे, एक chemical change इसमें और बताएंगे। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस हमने बनाई है, इसका एक और हम chemical change करेंगे। इसको हम पास करेंगे लाइम वाटर से। लाइम वाटर क्या होता है बच्चे? चूने का पानी। लाइम होता है चूना, जो वाइट वॉश के लिए यूज़ किया जाता है। उस लाइम को लेके आपने पानी में डिजॉल्व करना है।
और उसको थोड़ी देर रखने के बाद उसको फिल्टर कर लेना है। जो फिल्ट्रेट होता है उसको बोलते हैं लाइम वाटर। वो बिल्कुल क्लियर होता है पानी की तरह। अब उसमें आपने पास करनी है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो आप देखेंगे जैसे ही लाइम वाटर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस आप पास करेंगे तो वो उसमें मिल्की कलर हो जाएगा, दूध की तरह उस प्रोडक्ट का कलर दूध की तरह चेंज हो जाएगा, मीन मिल्की प्रोडक्ट बन जाएगा। तो this is a another chemical change. ऐसा क्यों होता है बच्चे? ये देखिए, पहले हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। जो vinegar और baking soda जैसे अभी हमने एक्सपेरिमेंट में किया था, जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी, इस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम जहाँ से इस कैपिलरी ट्यूब से बाहर निकालेंगे। ये देखिए ऊपर कारक लगाया हुआ है, इस कारक से बिल्कुल बंद है, जो जो गैस बनेगी इसका मुंह थोड़ा ऊपर है, ये गैस जहाँ से इधर हमने डालनी है लाइम वाटर में, इस ट्यूब में हमने डाला हुआ है लाइम वाटर, चूने का पानी, और इस ट्यूब का मुंह जो है वो इस सोल्यूशन के अंदर होना चाहिए ताकि जो कार्बन डाइऑक्साइड जाए वो लाइम वाटर में जाए। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड इसके अंदर जाना शुरू हो जाएगी, इस सोल्यूशन का लाइम वाटर जो कि क्लियर था, उस पानी का कलर जो है वो मिल्क की तरह दूधिया होना शुरू हो जाएगा। तो this is another chemical change. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एक और चेंज जो है वो इसमें आई है। कार्बन डाइऑक्साइड को जब हमने लाइम वाटर में डाला तो it give a another chemical change. आइए देखते हैं, इसको ऐसा समझते हैं। लाइम वाटर का केमिकल फार्मूला होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में जब हम डालते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड गैस इससे मिलती है तो ये चेंज हो जाता है कैल्शियम कार्बोनेट्स द्वारा लाइम या चूना बन जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, और साथ में निकल जाता है वाटर। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट वाटर के बीच में डिजॉल्व है, और इस कैल्शियम कार्बोनेट का कलर क्या होता है, चूने का कलर क्या होता है, वाइट कलर होता है। तो चूने को आपने देखा है पानी में डिजॉल्व करते हैं तो मिल्की कलर आता है, तो वो जो कलर है वो इस कैल्शियम कार्बोनेट के कारण है। तो this is another chemical change. When lime water react with carbon dioxide, it give rise to another compound that is calcium carbonate and water. तो this is another example of chemical change, और इसको आप एक्सपेरिमेंट करके भी दिखा सकते हैं। इस वीडियो में बच्चे जो हम आपको एक एक्स्ट्रा कंसेप्ट बताने जा रहे हैं वो हम बताने जा रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बारे में। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है हमारी, ये फायर एक्सटिंग्विशर के तरह भी यूज़ की जाती है, मीन आग बुझवाने के लिए भी यूज़ की जाती है। तो आपको बताएं कि आग, कोई भी चीज़ अगर जलती है, आग लगती है, तो वो किसके कारण लगती है? ऑक्सीजन के कारण लगती है। तो हम क्या करते हैं, जब उसके ऊपर कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर डाल देते हैं तो वो ऑक्सीजन का कंटेक्ट जो है एटमॉस्फेयर से टूट जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड भारी होती है, वो जब उस पर आग पे बिछ जाती है तो वो ऑक्सीजन को उस आग पे अटैक नहीं करने देती और इस कारण आग बुझ जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने में मदद कैसे करती है? वो ऑक्सीजन का कंटेक्ट जो है वो आग से ब्रेक कर देती है और आग बुझ जाती है। देयरफॉर आपने याद रखना है कि carbon dioxide gas is also use as a fire extinguisher. ठीक है, आपने देखे होंगे गाड़ियों में या थिएटर्स में या लोगों ने घरों में सिलेंडर रखे होते हैं और उस पर लिखा होता है carbon dioxide type of fire extinguishers. Okay बच्चे, आ, इस आज के लिए इतना ही। Okay, thanks.